बिल्कुल डिक्सन टेक नतीजे बिल्कुल बहुत ही स्ट्रांग आए थे और कंपनी की तरफ से जो आय का गाइडेंस है वो भी बहुत ही शानदार है। बस एक ही दिक्कत है, शेयर चला बहुत था और ब्रोकरेजेस के उसके बाद जो रिपोर्ट्स आई हैं, रिपोर्ट्स में जो टारगेट आए हैं, टारगेट थोड़े से स्टॉक भाव के आसपास ही थे और इसके चलते हम देख रहे हैं कि मुनाफा वसूली बहुत तेज हो रही है शेयर में। साल भर में करीब करीब ढाई गुना ये शेयर हो गया था डिक्सन टेक का। लेकिन आज की बिकवाली में अगर हम मार्केट कैप की बात करें तो करीब करीब उसमें से आठ से दस हजार करोड़ रुपए आज साफ हो गए हैं। आज मजबूत नतीजों के कदम पर शेयर की शुरुआत भी मजबूत हुई, 15,900 का हाई बनाया शेयर ने, उसके बाद शेयर में गिरावट शुरू हुई और रिकॉर्ड ऊंचाई से शेयर करीब अब 16% नीचे आकर कारोबार कर रहा है। हालांकि आईटी हार्डवेयर, कंपोनेंट मैन्युफैक्चरिंग इन सेगमेंट को लेकर ब्रोकरेजेस का जो भरोसा है वो बरकरार है। ब्रोकरेजेस की कमेंट्री में किसी तरह कोई नेगेटिव चीज नहीं है। यही नहीं, ओपन सेल मैन्युफैक्चरिंग को लेकर भी कंपनी ग्लोबल टाई अप करने को लेकर विचार कर रही है। आप जानते ही हैं आपके ईएमएस यानी कि इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग की ये दिग्गज कंपनी है और इस साल की बात करें एचपी इंडिया के साथ इन्होंने करार किया, दासो सिस्टम के साथ करार किया, एचकेसी के साथ करार किया, तो कई ग्लोबल टाइप्स किए हैं। नतीजे बिल्कुल कोई दिक्कत की बात नहीं थी, अच्छे नतीजे आए थे। लेकिन जो इन्वेस्टर का जो टारगेट है 15,900 का है और आज 15,900 का ही हाई भी बनाया है शेयर ने। नुवामा की बात करें, होल्ड की रेटिंग है 16,100 के टारगेट के लिए और मोतीलाल ओसवाल के थोड़े से ऊपर के टारगेट हैं साढ़े सत्रह हजार रुपए के टारगेट। अगर हम गाइडेंस की बात करें तो एफ वाई ट्वेंटी फोर का जो आय गाइडेंस है उसको बढ़ाकर कंपनी ने कर दिया है चालीस हजार करोड़ रुपए का।